रोप्र योवन को सब्दिमा विश्चो हल्लाउने पामेला बड़ेश। पामेला ले ब्रिटेन को समस्द मात्र हल्लाईनन उनले पुरा विश्चो माने तहलका मचाएगी थी। आपनो उल्टो पाल्टो बानिले पत्रिगा को हेडलाइन मा आयरनी कामगर्नी पामेला को जन्मा भारत मा 19 अप्रिल 1922 मा हरियाना को योटा सानो गाउं मेजर हरेंदर सिंग चौदरी को खार मा भाय गुथियो। उनको नाम प्रमिला राखिये गुथियो। सिक्षा दिला आयरा उच्छ सर्खारी पदमा पुगेकु हेरना चाहांतिन। किसरा वस्ता सम्मा प्रमिला सरल रूप मार हंतिन। कहिलेई उनलाई सजी एको र राम्री बन्ना खोजेगो देखिये न। उनी प्राकृतिक रूप माने धेरी सुन्दर थिन। सायद एसे कारणले त्यो उमेर सम्मा उनले आफोसंगई का साथी हरूले जस्ताई सजीने र स्ट्रिंगारी नी उनी आवसेक्ता महसुस गरिन। परिवार संगई पामेला दिल्ली आयरा साउथ दिल्ली उमेंस पोली टेक्मिक बाटा फेशन एंड टेक्स्टाइल्स डिजाइनिंग मां दिप्लो मां प्रविश्ट गरिन। फेरी लेडी स्री राम कलेज मां प्रविश्ट गरिन। र बीए पर्ण थालिन। एती बेला उनको मेर अठारा बर्ष को थियो र हाइट पांच फिट नोवेंस थियो। उनिशन गई श्री राम कलेज मां बीए गरि रहेका केती हरू उनको शारिरिक विकास देखी आश्चरे मां परेकाती। प्रमिला लाई आफनो अंग को विकास मां बिशेश चिन्ता रहने गर्थ्यो। कलेज लाईप मां पाईला टेक्नी वित्तिके उनमां तीब्र रुपकले पहेटा पलाय। जिजो सम्मकी सरल श्रेंगार नगरने प्रमिला धुम्रपान गरने रा केटा हरूले जस्ता लुगालाउने बानी बसाउन थालीन। नारी शुलब लज्जा अभ्ठ्यारोर संकोष ले उनलाई छोना सकेना। उन्ही युबकरुसंगा खुल्लम खुला साथी बने रहर्थिन। उनले एक पटक कलेज को गल्ली मां उभियार चिच्च्यायर भनिन। जिच्च्यायर भनिन हे भगवान अबक्ये होला आजदा गर्व निरोधा गोलीने खाना बिर्शिये छू। उनले एसो भनेर सबैलाई इस्तब्द बनाईन। उनको विशाय मां 12 मार्च 1990 मां ब्रिटेन को एक पत्रिका न्यूज अफ्दा ओर्ड ले छापयो आउस अब कमंस मां एक बेशिया कारेरत जो मोज मस्तिका लागी जेपनी गर्न सक्षे। ब्रिटेन मां यो खबरली संशनी मच्चियो। पची फेरी पत्रिका हरू ले ले लेखे टोटी पाटी मां डेविट साकी शोथ साहेक पामेरा बडेस एक काल गर हुन। रव उनी बार्शिक 3,000 पाउंड कमाई भायर पनी लंडन मा 5,000 पाउंड को मुल्यवान आलिशान घर्मा बशिकी छिन। उनको खर्चा हिसाबई गर्ना न सकीने छा। तथा उनको भेटगाड एस्ता मानी सरुषंगा छा। जो उनका मालिक भंदापनी उच्च ओहधा माछन। यो भंदापनी धेराई संशनी खेज बयान पामेलाले दिन। यલे सबई कुरा खोली दिनी हो भणे, लौंडन मा सबई कुरा ठप पभन। युदि मैले ककसलाई मेरोशरी सुम्पिये भने रावने भने तखलका मतचीने छ। मैले चाहए भने आज़ाई ब्रितडिन को सत्ता ठल्छ। यो ततहलका मतचाउनले बयान पचली, पुर्याय का थिये, यदी उनी हरु को बिरुद्धामा सबय कुरा खोली दिये की फैए, यो संसार को कुनी पुनी भाग मा बश्न उनलाई समस्या पर्नी थियो। जुन समचार उनको बिशाई मा छाबिये को थियो, तथा बयान मा पामिला ले जिये भने की थिन, एस पचिता उनी प्रेश मीडिया का लागी मसला बनेन। पामिला को बारे मा संशनी खेट जानकारी हरू तथा उत्तेजक भोटो छाबनी घोडने लागे को थियो। उनी एस चताब दीकी सब इवन्दा विवादाईस पत एवं विलाशी सुन्दरी गुरूप मा अगाडी आएन। उनी आफनो कलेज लाइफ का पनी तिने केटी हरूशंग मात्र संबंद बनावतीन। जो उनी जर्स्तेई स्वच्च और खुल्ला विचार का थिये। एटा हरूशंग पनी उनी खुल्ला रूपली सेक्स को बारेमा चर्चा गर्ने गर्थीन। उनले एक पटक सेंट स्टिफन कलेज मा एक छात्र संग खुल्लम खुल्ला चुम्मन गरेरा संशनी मा चाईन। आफनो सचन्द विचार मा उनी अगारी बढ़ देगाईन। उनको नजीके रहेका एक साथीले पत्रिका को साक्सात कार मा बताए कि प्रमिला पामिला बाठा नई चिनी नमन पराऊशेन। उनका साथी हरुको मुख मा अजै पुनि प्रमिला ने जुन्दियेको ठियो। एक दिन गर्मी को मवकुषम मा तास खेली रहेको बेला मा अचानाक बिजुरी गल्यप्चि उनी आफनी साथी हरुको बाठा निच मा जीन्स खोलेर बशेकी थिन। सन 1981 मा उनी पहिलो पटक बंबई गयें। उनको महत्त्वकांग सा धेरे उच्छा थियो। फेशन को दोर मा अगाडी दोडेरा उनी अथा धन समेटना चाहन थियो। उनले प्राकिटिक रूप मा जुन सुन्दर थार योबन प्राप्त गरेकी थिन। तेसलाए उनी यासगराउन चाहन थिन। उनको बंबई जानुको उदेशिया फोर्टोग्राफर संगा भेटनो दियो। तेती बेरासम्मा उनले दिल्लीको विक्याबन कमपनी एडवेज मा मोडल को रूप मा धेरे ख्याती कमाई शाकेगी थिन। उनले बंबई मा मानी शरूलाई भेटेरा आपनो सम्मन्द बढ़ाईन तथा जुन लक्षे तेरा उनी बढ़न चाहान थिन। तेता तीरा बलिड़ाईन। उनले इसन 1922 सम्मा पामिला सिंको नामले विख्यात भाई साकेगी थिन। उनले पुने शिया थरको ब्यक्ति संग विभागरी थिन। वन्ने कुरा सुन्ना मायो। तर ठीक संग ले भन्ना सकी रही ना कि यो पबलिशिटी को हटकंडा थियो या बास्तविक्ता। आपनो सिया थरको बारे माँ प्रमिला सन इचुप लागी थिन। उनले सन 1922 माँ फेमिना पत्रिका ज्वारा आयोजित मिस इंडिया प्रतियोगी था जितिन। उनको प्यक्तितो राधा राध बदलियो। अब उनी हिंदुस्तान को नजर्मा एक ख्याति प्रात्त बस्तु बनी सकी गितिन। उनले मोर्लिंग मा आपनो इस्तान बनायरा मिस इंडिया बने पछी फिल्म मा पाईला हालने बारे मा शोचिन। पामेलाले फिल्म जगत का मानी सरुषां का संपर का बनाऊना सुरुगरी। यदी पामेलाको कुने श्वार्थ सिद्धा होंत्यों बने राती जसको पनी सहचरी बने रा बस्नमा उनले कुने आपती थिये न। तर बंबई फिल्म उद्धोग मा राता रात आउनु सजिले पुरा थिये न। येसमा ठीक समय अवसर रा धायरेको धेरे आवसेकता होंचा। तर पामेलामा धायरे नहीं थिये न। उनी ता छिटो भन्दा छिटो ख्याती कम अनु जानती। उनी ख्याती को दोर्मा ती ब्रताले दोन दे अगाड़ी निस्कीन हतारी एकी थिन। पामेलाले फिल्म गांधी को शुटिंग को बेलामा निर्देशक रिचर्ट, एडन बरो तथा उनका विदेशी स्वायक भारत के वितरक एबम निर्माता को वरी बरी गुमेरा आपनों लागी रोल पाये की थिन। तई पनी यो रोल कती सान थियो मने एसली उनला कुने भाईदा भायेना। एस प्रकारले जेम्स बोंड श्रिंखलाको हलिवुट को फिल्म अक्तो पसमा पनी उनली शान रोल पायेन। जसमा पनी उनला कुने क्रेडिट मिलेन। उनली विश्व सुन्दरी प्रतियोगी रामा भागली नको लागनी जुलाई 1922 मा पेरु गाईन। यो उनको एस्तो यात्रातियो जस पची उनली धरेई समय समा पथाडी फरकेर हेरीन। उनले त्यो बाटो मा हिडेरा नया नया पुरूशरू प्रभाव साली हस्ती हरू संसार का धनाडे मानी सरू देखी राजनिती के हरूशंगा सम्मा संपर्के इस्ताफित गरिन। पामेला पेरू मा भायको 200 सुन्दरी प्रतियोगी तामा असपर भायपची लस अंजलस काई। उनले त्यहा अस्ताई भीचामा चा मैना पशीन। उनले पासपोर्ट मा दिल्ली इस्ताई ठेगाना न लेखेरा बंबई को ठेगाना लेखाएगी तिन। शालीमार 200 सुर मेरिन ड्राइब नो बंबई उनले लेखायको यो ठेगाना जूटो पायू उनले पेरिश मा बस्ते आयका फ्रेंज नागरीक डोमेनिक बोडेस अंग बिधा गरेरा फ्रेंज नागरीक ताप्राप्त गरिन। तथा एस प्रकार ले प्रमीला बाटा पामेला पामेला शिंग रब पामेला बोडेस बनें। अईले उनले पामेला बोडेस को नाम लेन चीनिन छाप स्थानGold में। को शोक कारण ले लंडन मा अभिजात बर्ग मा छिट्टे आपने छेत्र विस्तार गरीं। डोमेनिक एक करोल पती गितार बादक थी। डोमेनिक बोडेश को तर्फबाट जती धन खर्चा गरे पनी उनलाई छोड थी। तथा उनको नाम प्रहुगरने शोतन तता पनी थी। पामेलाले लंडन पुगेरा उच्च राजनिति गेसं का सम्पर्क इस्थापित गरी। जस्मा टोटी सामसत सदस्य डेविट शापनी थी। उनको शिभारिस मा हाउस अफ कमर्स मा उनी रिशर्स असिस्टें बनेगी थी। जाहां उनले बिस्तारे बिस्तारे समसत सदस्य तथा मंत्री अरुशं का सम्बंद बनाई। तेस्पची जब पत्र पत्रिकाले उनको सवकत पुण जिन्दगी को बारे मा छापे तथा पामेलाले आपनु बयान दिन। तब लंडन को राजनितिमा केई समय भुई चालो ने गई रहो। उनको सम्बंद रोमानिया का सम्बादक टरेल फोर्ड संग थीन। बोर्डरूम पत्रिका का सम्बादक मार्क बर्था, सामसर्थ हेनरी बेलिंगम, सामसर्थ डेविशाह, लिवियाली कुत्नितिग्य करनल मुहमर अहम्मद गेद्दा फेद्दम तथा बिटिश खेल मंत्री कुलीन मुयनिहाल संग पाम नथाले, निलले अगस्ट 1988 सिमा पामेला संग संग सम्बन बिचेत गर्न चाहे, तरह पामेला ले मानिना, उनले रिषले पईचीले निलको सबयलुगा हरू काटी दिन। बिचेति गर्निंचाकी बिटेन संग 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 राज पत्र ले रहस्य कोलली प्रस्ण उठाय गोथियो। पामेला को घर मा यो घंटी कीन लगाईयो, भन्नेकुरा रहश्य पोना छा, ये तिहां सामसद हरू आउने जाने गर थे, सामसद तिहां एती मस्त हुनते कि उन्हें हरूलाई समसद मा जाने समय पनी याद हुन देने थियो, त्यों समय याद दिला उनका लागी यो घंटी ल तर पैसालियर आपनो प्रेम बाणने कुरामा पामेला लाएक कुने आपत्ती थिये न। पामेला को बाइंग खाता लंडन का दोई बाइंग मा रहेका बताईयो, ये उटा पी चोदरी तथा धोसरू पी शिय को नाम्मा, तर यो कुरा जांच मा सिद्ध हुन सके न। पाल रेमंड को मेन अनली पत्रिकाले एका तिर पामेला को नग्न चित्रहर को लागी साथ लाख पचास हज़ार पाउंड दिने कुरा गरे भने तहीं एविनिंग इस्टांड ले लेख्यो पामेला लिबियाली जास्टू चक्कर माँ फांचेगी, तर उनको एस तो भ्यक् अरिका को राष्ट भती बने तब लंडन इस्टित अमेरिकी तुताबास मा आयोजित पाटी मा पामेला राय विशेश रूप मा आमंत्रित गरिये को थियो, उनी विशेश पाउना का साथ अगिलो पंक्ति मा बसे गी थिन, पामेला कईयों पटक अंतरास्ट्य हतियार यही समचार का अनसार सुन्दरी युवा इस्तिरी को सोखिन, अधनान खामोसी जो सुन्दर इस्तिरी को मा देमले आपनो कारबार चलाउनमा माहिर मानिन थे उनी संग 1913 को बेलामा के हफ्ता बसे उनी तेसपची खामोसी संगे उनको परिश इस्तित आभास मा कईयों महीन पामेला कांड़ जब अगाड़ी आयो तब देखिने उनी लण्डन बाट गाय भाईनी उनी पहिला हंकंग गईन तेसपची सिंगापूर तथा पची इंडोनेशिया को बाली दीप मा देखिन पामेलाला लियेर लण्डन मा हंगामा भाय गुतियों तेसमा जाच कमिटी ब लागी बेश्या विर्तिको सहारा लियेगो हो शिया दला लिगो उनले धन सम्पति थुपारे रव आपनो लागी युग उपुगनी सुखसुविदा एबं विलाशिता को सामागिरी जुटाए ब्रेकिंग निउज मात्र हैन विज्यान, खवोल विज्यान, इतिहांस, कथा, आत्मा कथा र जिवनिका साथ ही ब्रमांड का रहस्य हरू और जिवन्दर जगत का अनेक रोचक प्रसंग हरू इस चैनल निउज भटा फटमा प्रस्तु धोने गर्शन यस्ताई यस्ताई विडियो को लागी हामिलाई सब्स्क्राइब गर्नो हला रह नया विडियो सर्वा प्रथम हेर्नक लागी नोटिपिकेशन प्राप्त गर्न बिल आइकन पनी दबाउनो हला